नमस्कार, मैं मधुबाला, आप देख रहे हैं न्यूज़ 24। बता दें आपको जिस तरीके से kangana और चिराग की काफ़ी चर्चाएं चल रही थी, शादी की जिक्र हो रही थी, वहीं पर अब बड़े खुलासे हुए। जिस तरीके से दोनों को लेकर फैंस का भी ये कहना था कि दोनों एक साथ हो जाएं, यहाँ तक कि अभी भी लगातार जिक्र चल रही है। लेकिन एक निजी चैनल में बातचीत करते हुए kangana ranaut ने इसका खुलासा किया, यानी कि शादी के खुलासे के अब क्या कुछ खुलासे सामने आई है। मेरे साथ कई सहयोगी है बातचीत करने के लिए, प्रिया, नंदन, विकास। तो चलिए इन लोगों से बातचीत करते हैं कि आखिर kangana ranaut ने क्या कुछ कहा है शादी को लेकर। नंदन, क्या कहा है kangana ranaut शादी को लेकर?
देखिए, क्या कहा है क्या नहीं कहा है वो अलग मैटर करता है, लेकिन अगर बात करें chirag paswan और kangana ranaut के रिश्ते को लेकर तो बेशक वो 12-13 साल से एक दूसरे के साथ हैं।
बिल्कुल।
2011 में आई थी उनकी फिल्म मिले ना मिले हम, वहाँ से उन लोगों के बीच केमिस्ट्री अच्छी बनी थी।
हम्म हम्म।
और अभी के समय की बात करें तो दोनों दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी का हिस्सा है, हिस्सा ही नहीं हम कह सकते हैं।
बिल्कुल।
chirag paswan तो सांसद के साथ केंद्रीय मंत्री भी हैं और kangana ranaut भी सांसद है, तो यानी कह सकते हैं कि दोनों की केमिस्ट्री फिर से उठकर सामने आई है। और जहां तक kangana ranaut का जो बयान था कि हाँ हम फिल्म इंडस्ट्री के किसी भी एक्टर से शादी नहीं करेंगे, क्योंकि आपको पता होगा कि अगर हम थोड़े से पीछे जाएं तो kangana ranaut का ऋतिक रोशन के साथ भी नाम आया था और ऋतिक रोशन के साथ उनका क्या हिस्ट्री है वो हर कोई जानता है।
हम्म। बिल्कुल।
तो कोई नहीं चाहेगा कि एक बार जहां से अगर हम टूटे वहां से दोबारा जाएं। ये kangana का ये हो सकता है कि इसी वजह से वो नहीं चाहती हूँ कि कोई फिल्म स्टार्स।
बिल्कुल। लेकिन kangana ranaut शादी का खुलासे की है, क्या कुछ बोली है?
देखिए, तो शादी का खुलासा किए तो उन्होंने कहा ना कि हम किसी नॉर्मल उनसे शादी करेंगे जो फिल्म इंडस्ट्री से नहीं ताल्लुकात रखता हो। बेशक chirag paswan नहीं रखते फिल्म इंडस्ट्री से, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं chirag paswan का जो देखिए, chirag paswan और नॉर्मल इंसान में ज़मीन आसमान का फ़र्क है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
kangana ने कहा कि हमें एक नॉर्मल इंसान चाहिए। chirag paswan एक पब्लिक फिगर है, एक पॉलिटिशियन है, एक बहुत ही बेहतरीन पॉलिटिशियन है और उनका अभी के समय में बहुत ही बेटर क्रेज़ है, बाकी सुपरस्टार से भी ज़्यादा क्रेज़ है उनका।
हम्म हम्म। बिल्कुल।
तो kangana ने जिस तरीके से कहा है कि हमें नॉर्मल इंसान चाहिए, तो उन्होंने संकेत दिया है। अब अब ये बात उठती है कि चिराग और kangana एक साथ क्यों नहीं है, तो देखिए भाई हम बात बता देते हैं कि जीते हुए एक महीना नहीं हुआ है, लोग अपने क्षेत्र में जाएंगे, काम करेंगे, और क्योंकि एक साल तो आप भूल ही जाइए कि कोई कैमरा के पास आकर बोलेगा भी, अगर अंदर भी कुछ होगा तो, क्योंकि ये आप समझिए कि अभी काम करना है।
हम्म। हम्म हम्म। बिल्कुल।
chirag paswan के पास तो समय एक परसेंट भी नहीं है, क्योंकि वो मंत्री भी हैं और वो सांसद भी हैं।
बिल्कुल।
kangana नई नई सांसद बनी है, तो वो लोग अपने काम को पहले देखेंगे ना कि जिस फ्यूचर को देख के वो पॉलिटिक्स में आए हैं वो उन्हें देखेंगे, और वो अगर वो सोचती हैं तो सबसे बेटर चीज़ होगा।
हम्म।
chirag paswan की बात करें तो उनके पीछे तो पूरी लड़कियां पागल है अभी इस वक्त, लेकिन kangana के साथ अगर उनकी केमिस्ट्री को हम जोड़ें तो बेटर ही होगा फिर वो।
बिल्कुल। हम्म हम्म। बिल्कुल। प्रिया, आपको क्या लगता है जिस तरीके से शादी का खुलासा हुआ है, kangana लोगों के सामने कह रही हैं अपने शादी को लेकर, क्या कुछ कह रही हैं?
देखिए, जिस तरह से chirag paswan और kangana ranaut की फ़ोटो काफ़ी सोशल मीडिया पे वायरल हो रही थी, लोगों का दावा था कि ये दोनों शादी के बंधन में बन, बन जाएंगे।
हम्म। हम्म हम्म।
लेकिन आपको बता दें कि हाल ही के इंटरव्यू में kangana ranaut ने उनसे जब सवाल पूछा गया कि you want to also get married, तो उन्होंने कहा कि जी नहीं, मैं एक राजपूत क्षत्रिय फैमिली से बिलोंग करती हूँ और मैं किसी भी फिल्म इंडस्ट्री के लोगों से नहीं नहीं शादी करूँगी।
यस।
He will be from outside from film industry.
hmm hmm
उन्होंने ऐसा जवाब दिया, तो इससे वो एक हिंट भी दे रही है कि जिस तरह से लोग कहते हैं कि जो बॉलीवुड में होते हैं, हॉलीवुड में होते हैं, वो उन्हीं से शादी करते हैं, क्योंकि उनका जो विचार होता है रहते रहते एक जैसे हो जाते हैं।
ओके, उन्हीं से शादी करते हैं, में मिल जाता है। हम्म हम्म
पर kangana ranaut इस बात की खुलासा कर दी, उन्होंने ये कहा कि वो किसी बॉलीवुड इंडस्ट्री से शादी नहीं करेंगे, बल्कि हो सकता है वो हिंट दे रही हूँ कि वो एक पॉलिटिशियन से भी शादी कर सकती है।
बिल्कुल।
तो जहाँ तक लोगों का सवाल था kangana ranaut और chirag paswan को लेकर, तो कहीं ना कहीं तक सही भी जा सकता है।
तो chirag paswan भी तो पॉलिटिशियन ही हैं। अब वो
हाँ, जिस तरह से chirag paswan भी दावा करते हैं या फिर मुस्कुराते हुए फोटो आपने देखा होगा संसद भवन में भी दोनों हाथ हाथ पकड़ करके एंट्री करते हैं, तो वो चीज़ तो दावा करती है इस चीज़ का।
बिल्कुल दोनों का काफी अच्छा मोमेंट रहा है। हम्म हम्म बिल्कुल।
जी।
आ, विकास, आपका क्या कहना है जिस तरीके से kangana ranaut और चिराग की जो जिक्र चल रही थी लगातार, अभी भी दोनों सुर्खियों में हैं और शादी की बात अब खुलासे कर दिए kangana ranaut, क्या कहिएगा?
देखिए अ, शादी का खुलासा तो यहाँ पर उन्होंने नहीं किया है, उन्होंने सिर्फ इतना कहा है कि हाँ शादी करूँगी, समय आने दीजिए, लेकिन अ, एक सिंपल घराने में शादी करूँगी, ना कि चकाचौंध जो फ़िल्मी दुनिया की रहती है उसमें करूँगी।
हम्म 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 बिल्कुल
अब सिंपल घराना यानी कि पॉलिटिशियन भी हो सकते हैं या उससे भी हटकर हो सकते हैं।
बिल्कुल। हम्म हम्म
उन्होंने ये नहीं कहा कि मैं अ, नेता से शादी नहीं करूँगी। नेता है chirag paswan, सिंपल है,
बिल्कुल।
जी।
मीन्स कि वो फिल्मी दुनिया से हट के शादी करना है।
भले वो युवा है, हट के करेंगे।
बिल्कुल।
अ, इसका कारण भी ये हो सकता है क्योंकि ऐसे कई अ, शादी हमारे सामने उदाहरण है फ़िल्मी दुनिया की, जो शादी होती तो है पर चंद महीने बाद टूट जाती है और फिर अलग-अलग रास्ते पर चले जाते हैं।
हम्म हम्म टूट जाती है, बिल्कुल बिल्कुल
तो kangana सब कुछ देख कर चल रही है, क्योंकि kangana इस वक्त हीरोइन के साथ-साथ में फ़िल्मी दुनिया के साथ जुड़े होने के साथ-साथ में वो एक सांसद भी है।
बिल्कुल।
अब उनके कंधों पर जिम्मेदारी है उनके संसदीय क्षेत्र का भी, तो जो भी वो कदम उठाएंगे, बिल्कुल, अब जो भी वो कदम उठाएंगे तो उनको अपने संसदीय क्षेत्र के लिए भी सोचना होगा, उसके साथ-साथ सबसे अहम संसदीय क्षेत्र के साथ सोचने के अलावा सबसे अहम जिस पार्टी में वो जुड़ी हुई है, विश्व की सबसे बड़ी पार्टी है बीजेपी, कई राज्यों में उनकी सरकार चल रही है, लगातार तीसरी बार अ, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बने हैं, 15 साल से सरकार शासन कर रही है इस वक्त भारत देश में।
बिल्कुल। अब उनके साथ दो दो चीज साथ चल रहा है। हम्म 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 बिल्कुल, बीजेपी। हम्म हम्म
वैसे में एक भी गलत कदम उठाने से सीधा बीजेपी पर उंगली उठेगा।
असर पड़ सकता है, बिल्कुल।
तो अ, इस वक्त ये chirag paswan भी जान रहे हैं, kangana भी जान रही है कि अगर इस वक्त हम कुछ खुलासा कर देते हैं शादी को लेकर या अपने रिश्ते को लेकर, तो ये बहुत जल्दबाजी होगा। जनता ने उन पर भरोसा किया है काम करने के लिए, कुछ साल काम करे, इंतजार करे, शादी करना है 1-2 साल बाद भी शादी हो सकता है, लेकिन अभी जो चीज है आपने जो जनता से वादा किया है वो वादा पूरा कीजिए,
बिल्कुल। हम्म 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 बिल्कुल, उसे पहले पूरा करना है।
देखिए मधुबाला, आप, आपको मैं एक एग्जांपल देना चाहूँगी परिणीति चोपड़ा, जो कि वो भी कही थी, खुलासा की थी कि मैं किसी पॉलिटिशियन से, राजनेता से शादी नहीं करूंगी,
पहले उस वादे को पूरा। बिल्कुल।
नहीं करूंगी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
लेकिन उन्होंने शादी किया पॉलिटिक्स से। तो अब दावा इसमें ऐसी kangana ranaut भी कह रही है कि मैं बॉलीवुड इंडस्ट्री में शादी नहीं करूंगी, पर सच्चाई क्या है ये तो जल्दी पता चल जाएगी।
वो तो ब- बिल्कुल बिल्कुल प्रिया।
जी।
नंदन, जिस तरीके से बता दें आपको कि अभी kangana ranaut ये खुलासे कर रही हैं, शादी की चर्चाएं चल रही हैं जिस तरीके से, लेकिन अभी देखिए कि दोनों संसद भवन में भी साथ मिलते हैं, chirag paswan और kangana काफ़ी खुश नजर आते हैं और ये चीज़ जनता भी पसंद कर रही है।
हम्म।
जनता उनके काम को भी जान देखना चाह रही है कि एक तरफ वो काम भी करे और जनता एक तरफ उन दोनों की जोड़ी भी काफ़ी पसंद कर रही है।
देखिए, एक फ्रेंडशिप नाम का भी कोई चीज़ होता है। हम मानते हैं कि kangana और चिराग की केमिस्ट्री लोग बहुत पसंद कर रहे हैं, लेकिन it doesn't mean ना कि उनको हम रिश्ते में जोड़ दें।
बिल्कुल।
हाँ, बहुत अच्छा रिश्ता है उनका, उम, पिछले 10-12 साल से अगर वो लोग साथ हैं तो बेशक
एग्जैक्टली। हम्म।
बिल्कुल।
मतलब रिश्ता अच्छा होगा ही। और उसके बाद अगर वो दोनों मिलते हैं जुलते हैं तो आपस में बैठते हैं तो इसमें कोई बड़ी बात है नहीं। दोनों अगर एज अ फ्रेंड कुछ कर रहे हैं तो
लेकिन नंदन, एक ग्यारह साल पहले की फ्रेंडशिप और अभी के टाइम की जो जिस तरीके से जनता देख रही है।
इसको हम कंटिन्यूअसली नहीं लेकर चल सकते हैं ना कि 11 साल से दोनों फ्रेंड ही रहे हैं, क्योंकि बीच में अलग भी हुए तो बस फिल्में करने के लिए आया था। हमें जोड़ इसलिए रहे हैं क्योंकि वो 2011 में मिले थे और एक समय भी था जब kangana ranaut chirag paswan के साथ फिल्म रियलिटी में नहीं करना चाहती थी।
बिल्कुल।
और अभी के अभी के समय में देखा जाए तो kangana ने जो बयान दिए थे कि हम फिल्मी स्टार से शादी नहीं करेंगे, क्योंकि वो फिल्म इंडस्ट्री से बिलोंग करती हैं, उन्हें पता है कि रियलिटी में फिल्म फिल्मी रिलेशन कैसे होते हैं।
वो तो फ्लॉप की वजह से डर चुकी थी। बिल्कुल।
अगर एक दो को छोड़ दिया जाए, जैसे हम तीन नाम अमिताभ, शाहरुख और ये अक्षय,
अजय देवांगन इन लोगों को
हम्म
हाँ, इन लोगों को अगर
छोड़कर।
हम्म हम्म।
छोड़ दिया जाए तो बहुत सारे बहुत सारे क्या 90 से 95% ऑफ
शादी टूट जाते हैं।
बिल्कुल।
रिलेशंस टूट चुके हैं, ठीक है।
टूट चुके हैं।
बिल्कुल।
वो कारण क्या रहता है, क्योंकि फिल्म इंडस्ट्री में कुछ भी चीज़ समानता से नहीं चलती है। और kangana ranaut को बेशक पता है कि फिल्म इंडस्ट्री का रिलेशन कैसा होता है।
हम्म। बिल्कुल।
और chirag paswan की अगर बात करें तो चिराग के साथ उनकी केमिस्ट्री की अगर बात करें तो बहुत बेटर है। लेकिन इसको अगर हम फ्रेंड के रूप में देखें कि kangana और चिराग, क्योंकि अब ये विकास जी ने कहा और मैंने भी कहा कि दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी है बीजेपी, और उन्होंने आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी दी है कि आप सांसद हैं, आप मंत्री हैं, तो आप उस पर खरे उतरिए।
हम्म।
और वही वो लोग अभी एक से डेढ़ साल तक करेंगे, फ्रंट पर आकर तो अभी खेलेंगे नहीं, ये फिक्स है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
और आ, एक बात बता दें मधुबाला, अगर हम बिहार की बात करें तो बिहार में chirag paswan और kangana के रिश्ते को लेकर लोग इतने ज़्यादा उत्साहित हो गए हैं और इतने ज़्यादा खुश हैं कि लोग तो आ, मैं बहुत सारे चैनलों पर इंटरव्यू देख रहा था पटना के लोगों का, अलग अलग जगहों पर जाकर लोग इंटरव्यू ले रहे हैं, उसमें लोग क्या बोल रहे हैं, हम तो अभी शादी करवा दे, chirag paswan हमारे भैया हैं, लोग कह रहे हैं कि kangana हमारी भाभी है, जल्द से जल्द भैया बारात की तैयारी कीजिए भैया, भाभी को लेकर जल्द से जल्द बिहार आइए।
और खुश भी हो गए हैं। बिल्कुल। हम्म हम्म। बिल्कुल। बारात की तैयारी करिए, बिल्कुल। हम्म। जल्द आइए, बिल्कुल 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 विकास।
अरे कुछ इंतजार कीजिए, मानते हैं कि ठीक है भैया है भाभी है, लेकिन कुछ इंतजार कीजिए, जिम्मेदारी है कंधों पर, काम करने दीजिए, उसके बाद जो होगा सब अच्छा होगा।
कुछ दिन इंतजार कर लीजिए, बिल्कुल। बिल्कुल।
इंतजार करने में ज़्यादा होता है ना, सब्र का फल मीठा होता है, थोड़ा और सब्र, जब इतना सब्र किए chirag paswan को लेकर तो थोड़ा और, क्योंकि अभी बात उनका सीएम सामने
तो थोड़ा दिन और सब्र कर लीजिए, क्योंकि देखिए अभी तक विकास दोनों शादीशुदा नहीं है, जिस तरीके से फिल्म बनाते हैं 2011 में।
देखिए इसमें इसमें अभी आ, क्यों kangana और चिराग बचेंगे, 2024 में लोकसभा चुनाव समाप्त हुआ है,
हम्म।
बिल्कुल।
2025 में बिहार का विधानसभा है, साथ साथ में कई राज्यों में चुनाव होने हैं, तो ऐसे में आ, अभी कंधों पर जो जिम्मेदारी है, जो काम करके दिखाना है, chirag paswan अभी सिर्फ ये दिमाग में रखे हैं कि ठीक है kangana के साथ मेरा रिश्ता है, अगर होगा भी तो ठीक है, है, लेकिन अभी उसे थोड़ा सा साइड में रखिए, बिहार के मुद्दे पर फोकस कीजिए, बिहार के लिए फोकस कीजिए, उस पर काम कीजिए।
हम्म हम्म हम्म। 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 बिल्कुल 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 विकास।
और जब 2025 में जीत जाएंगे बिहार, उसके बाद भाभी लेकर, हाँ तो उसके बाद भाभी लेके आएंगे, तो दो दो उस समय दो दो जीत का आ, जो बिहार के जनता रहेंगे उन्हें लड्डू खिलाएंगे, मिठाई खिलाएंगे, पार्टी मनाएंगे, एक तो शादी का और एक बिहार का जीत का।
विधानसभा चुनाव जीत जाएंगे, फिर भाभी लेके जाएंगे, सब सारे लोग बारात जाएंगे फिर। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। आ, प्रिया, जिस तरीके से नंदन बोले कि एक फ्रेंडशिप नाम की भी चीज होती है, वाकई चिराग और kangana की अभी तक फ्रेंडशिप चल रही है?
जी। जी। हाँ, बिल्कुल अ,
जिस तरीके से जनता उन दोनों को भाभी और भैया का जोड़ी बना दिए हैं, तो वाकई क्या अभी भी फ्रेंडशिप नजर से आप देख रही हैं?
अ, बिल्कुल ऐसा हो सकता है क्योंकि आपने देखा होगा जिस अ, kangana ranaut पे थप्पड़ पड़ी थी और सामने chirag paswan उनको मिले थे तो
हम्म।
बिल्कुल।
वो गले पड़ गई थी, तो कहीं ना कहीं इनकी दोस्ती भी हो सकती है।
बिल्कुल।
और जब इतने कई सालों बाद फिल्म बनाए और आपस मिलते हैं, पॉलिटिक्स भले ही इलेक्शन में आने के बाद ये दोनों मिले, लेकिन काफ़ी दोस्ती अपने बरकरार रखे, तो इसको दोस्ती का भी नाम दे सकते हैं।
बिल्कुल। हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल।
और मत
और देख लीजिए अ, मधुबाला आए दिन जिस तरह से आरुषि के साथ भी फोटो वायरल जैसे ही हुआ तो लोग उनके साथ भी शादी करने लगे।
बिल्कुल, तो उसका खुलासा तो सामने हो चुका है, वो तो शादीशुदा है, उनका खुलासा हो चुका है, उनको साइड करते हैं, kangana ranaut की बात लाते हैं।
हाँ। हाँ, तो इसको बोल सकते हैं अ, इसको बोल सकते हैं सोशल मीडिया का एक साइड इफेक्ट भी बोल
आ,
बिल्कुल बिल्कुल।
सकते हैं। या
और नहीं आ, ये भी तो बोल सकते हैं ना आ, प्रिया जी कि दो दोस्त जब बहुत लंबे समय के बाद मिलते हैं ना तो काफी
तो काफी खुशी होती है।
हाँ जी।
खुशी होती है। आ, एक अटैचमेंट जो है
एग्जैक्टली।
वही क,
हम्म हम्म हम्म।
वो काफी ज्यादा बढ़ जाता है।
वही कहा ना हमने कि 11, अगर आप 12-13 साल से एक साथ हैं, और वो भी क्योंकि आप 12-13 साल पहले मिले थे
बिल्कुल।
बिल्कुल।
और उसके बाद आपकी मुलाकात नहीं हो रही है और अचानक से आप देखते हैं तो जाहिर सी बात है ना कि आप वैसे ही मिलेंगे जैसे वो लोग मिले थे, तो इसमें
नहीं हुई।
बिल्कुल।
कोई वैसी बात नहीं है कि रिलेशन बना दे।
आ, हाँ, और वो जो भावनाएं रहती है ना कि काफी लंबे समय के बाद मिल रहे हैं, तो वो जो खुशी है, आपने देखा होगा कि पहली बार जब मिले तो kangana सीधा chirag paswan के गले पड़ गई, उसके बाद हाथ पकड़ ली, तो
बिल्कुल। तो इसी चीज को ना जनता कह रही है कि भैया और भाभी की जोड़ी मिल गई, ठीक है, एक साइड हम फ्रेंडशिप को रख सकते हैं विकास, एक साइड हम
हाँ तो ठीक है, लेकिन लेकिन भैया लेकिन भैया ने अभी तक नहीं कहा ना कि यही भाभी है, या भाभी या भाभी ने नहीं कहा ना कि हाँ यही है, तो थोड़ा सा इंतजार कीजिए ना भाई, दोनों में से कोई तो पॉजिटिव इशारा दे कि हाँ यही है।
बिल्कुल, अभी भैया तो सामने आके फ्रंट पे नहीं बोले हैं कुछ भी। बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल। एग्जैक्टली।
अब जनता ख्याली पुलाव है तो बनाती है, पकाती है, खिचड़ी भी बना लेती है, उसका खुशबू दूर तलक चले जाता है।
पुलाव बना रही है, बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म। किसी रिश्ते को भी किसी चीज का नाम पड़ जाता है, बिल्कुल।
बिल्कुल, लेकिन थोड़ा सा इंतजार करना इसमें ज़्यादा अच्छा रहेगा। kangana जहाँ तक है काफ़ी समझी हुई सुलझी हुई लड़की है, वो आ, चाहे वो मुंबई से काम करने का शुरुआत की, मंडी की इस वक्त सांसद बनी हुई है, उन्हें भी समय चाहिए क्योंकि वो भी जीरो से स्टार्ट की है, chirag paswan भी जीरो से स्टार्ट किए हैं।
बहुत सुलझी लड़की है, बिल्कुल। बिल्कुल।
दोनों जब भी शादी करते हैं, अगर भविष्य में करते हैं, मैं बोलूँगा करेंगे ये मैं नहीं बोल सकता क्योंकि बिल्कुल आ, अगर करते हैं तो जब तक दोनों अपने पैरों पर पूरी तरीके से खड़े नहीं हो जाएंगे, अपने लोकसभा क्षेत्र को खड़े नहीं कर देंगे, तब तक तो नहीं।
हम्म हम्म। बिल्कुल, हंड्रेड परसेंट गारंटी नहीं है अभी। हम्म हम्म। हम्म। नहीं होगा, बिल्कुल बिल्कुल विकास। आ, नंदन, क्या लगता है जो, आ, क्या मोदी के वाकई हनुमान अभी तक <laughs> फ्रंट नहीं आए हैं शादी के मुद्दे को लेकर, काफ़ी उनका चर्चा चल रहा है। और
हम तो हम तो यही पूछेंगे ना कि फ्रंट पे अभी आए क्यों शादी के मुद्दे को लेकर वो? अभी उन्हें शुरुआत से चिराग chirag paswan को एक रिस्पॉन्सिबिलिटी नरेंद्र मोदी ने दी थी कि हम आपको पांच टिकट देते हैं, आप अच्छी परफॉर्मेंस करिएगा।
क्योंकि शादी का जिक्र चल रहा है उनका लगातार, विपक्ष का भी ये कहना है। हम्म हम्म हम्म
वो इस तरीके की परफॉर्मेंस करते हैं कि हंड्रेड एंड हंड्रेड परसेंट के स्ट्राइक रेट से वो जीतते हैं और उम्मीदों पर मोदी के खरे उतरते हैं और इतिहास रचते हैं।
बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म
उसके बाद उन्हें एक और जिम्मा दिया जाता है कि आप सांसद तो बन ही चुके हैं, आपको हम केंद्रीय मंत्री भी बना देते हैं।
बिल्कुल।
और मंत्री बनने के बाद आपको लगता है कि अभी वो आकर बोलेंगे कि हम शादी भी करने वाले हैं? नहीं, नहीं बोलेंगे, क्योंकि उनके ऊपर एक रिस्पॉन्सिबिलिटी, हमने कहा ना कि वो भी नए नए मंत्री बने हैं, उनके अपने पिता की विरासत को भी लेकर चलनी है कि वो भी मंत्री थे, मैं भी मंत्री हूँ और बिहार के लिए विजन है मेरे पास, तो बिहार को सबसे पहले बेटर बनाना है।
बिल्कुल। और बिहार के लिए काफी कुछ करनी है।
बिहार को अगर हम बेटर बना देंगे उसके बाद यहाँ की जनता हम कुछ भी करें हमें एक्सेप्ट करेगी। और अभी की बात करें तो kangana ranaut और chirag paswan को एक साथ करते हैं, तो हम तो यही कहेंगे कि दोनों की अभी नई नई करियर है पॉलिटिकल, दोनों की नहीं, kangana ranaut की नई पॉलिटिकल करियर है और सांसद है, तो वो अपने क्षेत्र में ही देखेंगी और खुद को उस खुद को उस मुकाम तक ले जाएंगे कि नरेंद्र मोदी भी ब्लाइंड ट्रस्ट उन पर कर सके।
बिल्कुल। बिल्कुल। खुद पे फोकस करेंगे पहली बात। बिल्कुल।
और chirag paswan नए नए केंद्रीय मंत्री बने हैं और सांसद भी हैं, तो वो भी उस तरीके से ही देखेंगे कि अभी नई हमारी पारी है, इसको बहुत अच्छे से खेलते हैं, बैकफुट पर खेलते हैं, फ्रंट पर आकर हम तभी खेलेंगे जब हम इस पर सेटल हो जाएंगे।
अ,
और जहां तक आपने कहा chirag paswan की शादी की, तो अगर हम chirag paswan की शादी की बात कर ले तो युवा नेता है, अभी समय है उनका शादी में, अभी आ, क्या इकतालीस साल के हैं अभी,
बिल्कुल। हम्म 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 हम्म
हाँ, फोर्टी।
forty forty two, forty, forty one के हैं, तो अभी समय है शादी करने में।
forty two yes. हम्म
और राहुल गांधी पर भी कोई सवाल उठाए ना कि उनका भी उम्र निकला जा रहा है, विपक्ष के विपक्ष के सबसे बड़े नेता हैं, उनको जल्दबाजी में शादी करवा दीजिए।
बिल्कुल, उनका तो काफी एज, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
आखिरकार chirag paswan के पीछे लोग पड़ क्यों गए हैं, शादी कर लो शादी कर लो, कोई
बिल्कुल। देखिए, एक टाइम के लिए
मधुबाला,
कोई राहुल गांधी
विकास, एक टाइम के
हाँ हाँ
के पीछे भी पड़े
लिए विकास, ये सवाल रहेगा।
बिल्कुल।
एक टाइम के लिए तेजस्वी यादव का भी कुछ इसी तरीके से लोगों के बीच आया था कि तेजस्वी यादव कब करेंगे शादी, कब करेंगे शादी। यहाँ तक कि तेजस्वी यादव तो शादी कर लिए भाई।
कर लिए, नन्ही मुन्नी बच्ची है, तेजस्वी यादव जाके बाहर से उठा के लेके आ गए, शादी हो गया, सब कुछ ठीक है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
लेकिन राहुल गांधी जिस तरीके से chirag paswan के, मैं फिर से कहूंगा कि राहुल गांधी के भी पीछे विपक्ष के नेता पड़े ना भाई कि इनका भी करवा दीजिए।
बिल्कुल। जी।
chirag paswan से तो ज़्यादा उम्र है उनका, उनका तो उम्र निकला जा रहा है, अब नहीं करें, अब नहीं करेंगे तो कब करेंगे?
हम्म हम्म बिल्कुल, वो तो काफी बड़े हैं, बिल्कुल, कब करेंगे?
तो अब तो अगर उनके अगर राहुल गांधी के बच्चे होते तो वो पंद्रह सोलह साल अठारह साल के अभी बच्चे उनके रहते, तो उनका शादी करवा दीजिए, chirag paswan को भी काम करने दीजिए, बेहतर है बिहार का बेहतरीन के लिए
बिल्कुल बिल्कुल विकास। हम्म,
देखिए मधुबाला,
अभी उन्हें कम से कम काम करने दीजिए।
बिल्कुल, हाँ प्रिया।
अभी नंदन जी ने कहा बिहार के विकास के बारे में।
बिल्कुल।
एक तरफ देखिए chirag paswan या अन्य दिग्गज जो राजनेता है वो बिहार के विकास की बात करते हैं, लेकिन आए दिन बच्चों के भविष्य के साथ खेला जा रहा है। आप देख रहे हैं कि आए दिन नीट पेपर लीक हो जा रहा है, तो इस पे लोग क्या, इस पे क्यों लोग चुप्पी साध रहे हैं?
बिल्कुल। बिल्कुल प्रिया, आ, नीट पेपर लीक मामले का भी जिक्र कर लेते हैं।
देखिए, नीट नीट पेपर लीक का जो आ, हम बताते हैं कि पेपर लीक हो जाना, हत्याएं हो जाना, बलात्कार हो जाना, वो सरकार के हाथ में नहीं रहता, सरकार उस पर एक्शन ले सकती है।
बिल्कुल।
अब ऐसा नहीं है ना कि 140 150 करोड़ की आबादी हमारे देश की, हर इंसान के गले तक नरेंद्र मोदी हाथ पहुंचा दे कि तुम ये काम मत करो। इंसान का अपनी इंसान की अपनी मेंटेलिटी है, वो वही करेगा जो वो चाहेगा,
बिल्कुल।
बिल्कुल।
और क्योंकि वो रोक तो सकते नहीं है, भले वो सजा दे सकते हैं। और नीट पेपर लीक का जैसा इन्होंने जिक्र किया, हम कहेंगे बहुत ही घटिया काम हुआ है, क्योंकि छियासठ प्रतिशत यानी सिक्सटी सिक्स परसेंट ऑफ यूथ हमारे बिहार नहीं, हमें ऑल ओवर इंडिया की बात करें, छियासठ
हम्म। जो नहीं होना चाहिए था बिहार में वो चीज हुआ है। बिल्कुल।
ऑल ओवर इंडिया में, बिल्कुल।
प्रतिशत युवा है हमारे कंट्री में। अगर बात करें ऑल ओवर वर्ल्ड से कंपेयर करें, तुलना करें, तो सबसे ज़्यादा यूथ हमारे ही कंट्री में है, छियासठ परसेंट।
बिल्कुल।
और उन यूथ के साथ अगर खिलवाड़ होता है तो उस पर सबसे बड़ी बात है कि आप आवाज़ें उठा रहे हैं, लेकिन कब आप एक्शन लीजिएगा। और chirag paswan की अगर बात करें, क्योंकि मुद्दा वही है, तो chirag paswan वेल एजुकेटेड इंसान है।
बिल्कुल।
उन बिहार को अभी तक वेल एजुकेटेड कोई भी सीएम नहीं मिला था, और अगर chirag paswan के हाथ में बिहार जाता है तो उनके पास विजन है, उनके पास फ्यूचर है, उनके पास बिहार को ब्राइट करने के बहुत सारे विजन है, एंड ही will do.
बिल्कुल।
अगर वो बनते हैं तो फिक्स है कि करेंगे। और अगर दूसरी बात ले chirag paswan को लेकर, जनता का भरोसा तो होगा क्यों नहीं भैया, युवा है, वेल एजुकेटेड, बोले ना बिहार सबसे प्राचीन राज्यों में से एक है, और उस बिहार को अगर पढ़ा लिखा सीएम मिलेगा तो बिहार बहुत ऊपर तक जाएगा।
बिल्कुल। और जनता का भरोसा भी है chirag paswan. बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। आ, आप क्या कहना चाहेंगे विकास, नीट पेपर लीक मामले पे?
देखिए, हम भी यही कहना चाह आ, नीट पेपर जो हुआ है आ, ये नहीं होना चाहिए था।
बिल्कुल।
अगर हम बात करें तो जिन्होंने नीट पेपर लीक करवाया, जांच चल रहा है, नाम एक पर एक आ रहे हैं, तमाम पार्टियों में से कुछ लोगों का नाम निकल के सामने आए, जिसमें chirag paswan के पार्टी पे भी आरोप लगा कि chirag paswan ने उन्हें टिकट दिया था उन विधायकों को जिनका नीट पेपर में नाम आ गया।
हम्म हम्म। यहाँ तक कि सरकार कार्रवाई कर रही है इस चीज पे।
सरकार कार्रवाई कर रही है, इंतजार कीजिए, रिजल्ट सामने आने दीजिए कार्रवाई का कि क्या कुछ निकल कर सामने आ रहा है, उसमें किसने नीट पेपर लीक करवाया।
बिल्कुल। डटी हुई है इस चीज पे। हम्म।
मुख्य आरोपी तक तो हाथ जाए पहले, मुख्य आरोपी तक तो अब तक हाथ नहीं गया है, लेकिन जिन लोग नीट पेपर लीक करवाए हैं, आप किन्हें डॉक्टर बनाना चाहते हैं?
बिल्कुल, किसके हाथ है किसका क्या है। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म हम्म। बिल्कुल।
उन लोगों को जिन्हें आप प्रश्न पहले दे दे रहे हैं कि ये जाकर आप जवाब
आज के समय में
रट्टा
दे दीजिए,
आज के
मरवाया जा रहा है।
रट्टा मर
समय में अगर देखा जाए तो अ, नीट पेपर लीक तो अभी हुआ है ना, लेकिन बहुत सारी ऐसी चीज़ें हो
बिल्कुल।
नहीं और न, बिल्कुल बिल्कुल नंदन, और इस
चुकी है कि हमें ऐसे ऐसे डॉक्टर्स मिले हैं। आप उ- उठा कर देखिए कि आप सर्वे, हाँ आप करवाइए, हाथ अगर दर्द करेगा तो पैर काट दिया जाएगा, सर दर्द करेगा तो कान काट दिया
बिना पढ़े डॉक्टर बन जाते हैं।
अपना
जाएगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
ऐसे पटना में एम्स तक में हुआ है, एम्स
पटना में ही वैसे घटना निकल कर सामने आए हैं एम्स में
जी बिल्कुल बिल्कुल
तक में हुआ है, सबसे बड़ा
कि
बिल्कुल।
सबसे बड़े अस्पतालों में से एक है एम्स।
अस्पताल करना था कुछ और, इलाज करना था,
एक लड़की
हाथ दर्द होता है और
ऑपरेशन करना था कुछ
का हाथ काट
पैर
और का काट
दिया
काट दिया
दिया जाता है,
जाता है। बिल्कुल बिल्कुल।
जाता है, तो यही होगा ना।
पैर काट दिया जाता है।
देखिए ऐसा इसलिए होता है ना कि क्या होता है, जो कॉलेज वाले होते हैं, जो मेडिकल कॉलेज वाले होते हैं, वो क्या करते हैं, स्टूडेंट को रख तो लेते हैं लेकिन उन्हें ऐसे नॉलेज नहीं दे पाते कि वो आगे जाके डॉक्टर अच्छे से बन पाए,
नहीं, और, और प्रिया,
बिल्कुल।
और उन्हें इंटर्नशिप के दौरान ही पेशेंट दे दिया जाता है, तो उसमें
बिल्कुल बिल्कुल।
बिल्कुल, और और प्रिया जी, अगर हम आपको बताएं, नीट पेपर में आपको प्रश्न पहले दे दिया गया है कि यही प्रश्न आएगा, आप इसको रट्टा मार के जाइए, आप वहाँ पे लिख दीजिए, आप पास हो
तो गलती करेंगे ही वो। हाँ जी।
बिल्कुल बिल्कुल।
जाएंगे, फर्स्ट डिवीजन लेकर आ जाएंगे, पूरा भारत में कोई लेके नहीं आएगा उतना नंबर लेकर आप आ जाएंगे, बिल्कुल।
हॉस्टल में क्वेश्चन पेपर मिल जाता है। बिल्कुल।
लेकिन जब आपके सामने मरीज आएंगे तो आप क्या करेंगे?
क्या करेंगे उसका?
हाँ, भगवान ना करे जो आज नीट पेपर लीक करवाए हैं मुख्य आरोपी, अगर उनके घर पर कुछ विपदा आ जाए और वही डॉक्टर जो पास हुआ है चीटिंग के थ्रू वही आपके इलाज के लिए आ जाए, तब आप क्या बोलेंगे, अरे बाप रे हम थोड़ा सा इलाज ना करो, हम तू तो नीट पेपर लीक कर चीटिंग मार के अलग है।
बिल्कुल। तब आप क्या करिएगा? बिल बिल बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ, तो ये नहीं होना चाहिए। आप भविष्य के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं, जो
हम्म।
यहाँ पर
मेहनत कर रहे हैं उनके साथ
हम्म।
यहाँ पर किसी पॉलिटिशियन की अगर हेल्थ इशू होती है तो वो विदेश भागते हैं, आप ये बात
खिलवाड़ कर रहे हैं।
जी।
नोटिस करिएगा
बिल्कुल।
हम्म हम्म।
सबसे, क्योंकि उनको पता है ना कि हमारे ही अंडर में ये लोग निकले हैं, तो ये कैसे हैं वो हमसे बेहतर और कोई जान नहीं सकता।
बिल्कुल।
आंख दर्द हुआ, हाथ दर्द हुआ, हम इंग्लैंड भाग जाएंगे, हम सिंगापुर भाग जाएंगे। तो क्योंकि यहाँ के नेताओं को पता है कि ये हमारे ही अंडर में ये पब्लिश्ड हुए हैं और ये कैसे हैं वो हमसे बेहतर और कोई जानता नहीं है।
बिल्कुल।
बिल्कुल।
अ, अ, अभी अ, हम मुद्दे से भटक रहे थे। मुद्दा है kangana और चिराग, तो हम यही कहेंगे कि अ, kangana चिराग को थोड़ा सा समय दीजिए,
चिराग, बिल्कुल।
जी।
सब कुछ सब कुछ साफ हो जाएगा।
फिर दोनों सामने फेस करेंगे, बिल्कुल।
दोनों में से कोई ग्रीन सिग्नल दे दे कि हाँ हम दोनों एक साथ हैं, उसके बाद जितना बात करना है कीजिए, भाभी मानिए, भैया मानिए, जो मानना है मानिए, दीपावली मनाइए, होली मनाइए, मिठाई बांटिए, लेकिन इंतजार कीजिए।
बिल्कुल। जो बनाना है बना लीजिए, बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल, आप क्या कहेंगे प्रिया?
जी बिल्कुल, इंतज़ार करना चाहिए। जब भी ऐसे मौके सामने आएंगे तो वो तो हमारे समक्ष होगा ही और हम लोगों से साझा भी करेंगे।
बिल्कुल।
बिल्कुल।
हाँ नंदन।
देखिए, हम तो यही कहेंगे कि फ़िलहाल उनकी जो फ्रेंडशिप है, जो गुड फ्रेंडशिप है, उनको वैसे ही रहने दिया जाए और सोशल मीडिया की जो बातें होती है उसको रियलिटी में आप मत लीजिए, क्योंकि सोशल मीडिया पर 90 से 95% ऑफ चीज़ें अपने चैनल्स को ग्रो कराने के लिए बोली जाती है। तो chirag paswan और kangana ranaut की केमिस्ट्री बहुत अच्छी है और अगर मैं अपने पॉइंट ऑफ व्यू से कहूँ तो उनकी फ्रेंडशिप ही बहुत अच्छी है।
बिल्कुल।
हो सकता है कि आगे अगर उनकी शादी हो तो थोड़ा सा अप्स एंड डाउन्स उनके करियर में आ सकते हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल। तो जैसा कि आपने सुना, chirag paswan और kangana ranaut जो अभी चर्चाएं में बनी हुई हैं, जिस तरीके से बता दें आपको कि kangana और चिराग की शादी की काफ़ी जिक्र चल रही थी। अब वहीं पर kangana एक इंटरव्यू में अपनी शादी को लेकर काफ़ी कुछ खुलासे करते हुए नजर आ रही हैं। बता दें आपको kangana ranaut फिलहाल अभी शादी के मुद्दे पर तो नहीं कुछ बोली है। वहीं पर अगर chirag paswan की बात करें तो chirag paswan तो अभी इन सब चीज़ पे मुंह बंद किए हुए हैं, यहाँ तक कि अभी लोगों के सामने कुछ भी नहीं बोले हैं शादी को लेकर, क्योंकि अभी जो chirag paswan को मोदी के जो हनुमान हैं उनका अभी कुछ भी खुलासा नहीं सामने आया, क्योंकि अभी वो पूरा फोकस काम पे लगे हुए हैं, अपने पूरे काम पे फोकस किए हुए हैं। बाकी क्या कुछ होता है kangana और चिराग का आप लोग को जरूर बताएंगे, अपडेट जरूर देते रहेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।